बेहद ही शुभ सोमवार से हो रही साल 2024 की शुरुआत, शिव शंकर की कृपा पाने का खास मौका। चुपचाप नए साल पर कर ले ये उपाय, पूरा साल मेहरबान बने रहेंगे भोलेनाथ। साल 2023 धीरे धीरे समापन की ओर बढ़ रहा है और जल्द ही नए साल 2024 का आगाज होने वाला है। इस बार नए साल की शुरुआत बेहद ही शुभ संयोग में होने वाली है। दरअसल साल के पहले दिन गज केसरी, आयुष्मान और गज लक्ष्मी योग का निर्माण हो रहा है। वहीं नए साल के पहले दिन सोमवार पड़ रहा है और सोमवार भगवान भोलेनाथ का दिन है, जिसके चलते आज हम आपको इस वीडियो में नए साल पर शिव जी को प्रसन्न करने वाले कुछ अचूक उपायों के बारे में बताएंगे, जिससे कि पूरे साल आप पर भोले शंकर कृपा बरसाएंगे। तो इन उपायों को जानने के लिए हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। पहला उपाय, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नए साल के पहले दिन सोमवार को शिवलिंग का जलाभिषेक जरूर करें। बता दें कि इस दिन जलाभिषेक का शुभ समय सुबह छह बजकर तैंतीस मिनट से लेकर सात बजकर छप्पन मिनट तक रहेगा। मान्यताओं के अनुसार शुभ समय पर भगवान शिव को जल चढ़ाने से विशेष लाभ की प्राप्ति होती है। इससे आपके नए साल की शुरुआत शुभ रहेगी। बात कर ले दूसरे उपाय की, तो बता दें कि भगवान शिव को बेलपत्र बहुत ही पसंद है। ऐसे में नए साल के शुभ अवसर पर भोले शंकर को पांच बेलपत्र अर्पित जरूर करें। ध्यान रखें कि इस दौरान आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें। फिर महादेव को अपनी मनोकामना कहें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस उपाय को करने से भगवान शिव की आपको असीम कृपा प्राप्त होगी और आपकी समस्त मनोकामनाएं पूरी होंगी। तो वहीं सनातन धर्म में दान से बड़ा कोई पुण्य नहीं माना गया। सभी को नए साल की शुरुआत दान के साथ करनी चाहिए। ऐसे में आप नए साल के पहले दिन सोमवार को दही, सफेद वस्त्र, शक्कर, दूध आदि का दान करें। मान्यता है कि सोमवार के दिन इन सभी चीजों का दान करने से पूरा साल आप पर भगवान शिव मेहरबान रहेंगे। इतना ही नहीं, इस समय सर्दी होने की वजह से आप जरूरतमंदों को ठंड से बचाने के लिए सफेद रंग के गर्म वस्त्र भी दान कर सकते हैं। इससे आपको पूरे साल कभी किसी चीज की कमी नहीं रहेगी और घर में सुख शांति आएगी। अगले उपाय के तौर पर बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक सोमवार को शिव चालीसा का 108 बार लगातार पाठ करने से भोलेनाथ अति प्रसन्न होते हैं।
इसके अलावा नए साल के पहले दिन सोमवार को भोले शंकर को घी, शक्कर और गेहूं के आटे से बने प्रसाद का भोग लगाना अति शुभ फलदायी माना गया है। इससे आपके जीवन में आने वाला हर कष्ट भोलेनाथ की कृपा से दूर हो जाएगा। तो दोस्तों, आप भी नए साल पर भगवान शिव की कृपा पाने के लिए ये सभी उपाय एक बार जरूर अपनाएं। kundli tv डेस्क से तानिया की रिपोर्ट।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।